हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के इस एपिसोड में। आज हम लोग General Science के काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, जो कि वेरियस competitive exams जैसे कि SSC, UPSC and Railways में काफ़ी इंपॉर्टेंस रखता है। साथ ही साथ हमारे डेली लाइफ में भी काफ़ी इंपॉर्टेंस रखता है। दोस्तों, आज के हमारे टॉपिक का नेम है neutralization and its applications in everyday life. क्या आप लोग जानते हैं हम लोग डेली लाइफ में इतने सारे सब्सटेंसेस का यूज़ करते हैं जिसमें से कुछ acidic nature के होते हैं, कुछ बेसिक एंड कुछ न्यूट्रल नेचर के होते हैं। फॉर एग्जाम्पल Lemon, orange, ये सिट्रस फ्रूट्स होते हैं जिसके अंदर citric acid प्रेजेंट होता है। विनेगर में acetic acid प्रेजेंट होता है। सिमिलरली कुछ बेसिस हम लोग यूज़ करते हैं जैसे कि soap, soap में sodium hydroxide होता है, limestone में calcium carbonate प्रेजेंट होता है। हमारा toothpaste जनरली basic nature का होता है। एंड क्या आप लोग जानते हैं cooking में जनरल यूज करने वाला जो कॉमन सॉल्ट है that is sodium chloride, ये एक न्यूट्रल नेचर का सॉल्ट होता है। कई बार हम लोग एसिड्स एंड बेसिस का यूज एक दूसरे के अगेंस्ट भी करते हैं जब हमें उसके इफेक्ट को खत्म करना होता है, इसे ही कहते हैं Neutralization. फ्रेंड्स, अगर हम दो एनिमीज को आमने सामने लेकर आए तो क्या होगा? दोनों एक दूसरे से फाइट करेंगे एंड एक दूसरे को खत्म कर देंगे। सिमिलरली अगर हम लोग एसिड्स एंड बेसिस को मिक्स करें, एसिड्स का acidic nature होता है H plus ion की वजह से, बेसिस का basic nature होता है OH माइनस आयन की वजह से। तो अगर हम दोनों को मिक्स करते हैं तो दोनों एक दूसरे से फाइट करते हैं और नए सब्सटेंसेस प्रोड्यूस होते हैं जिन्हें कहते हैं हम सॉल्ट एंड वाटर। क्या आप लोग जानते हैं ये एक रिएक्शन काफ़ी एक्सोथर्मिक नेचर की होती है, यानी कि इस रिएक्शन के दौरान हीट एनर्जी का प्रोडक्शन होता है। So what is neutralization? Neutralization is basically a chemical reaction in which acids and bases are mixed together to form salt and water. अब आगे बढ़ते हैं हम लोग इसकी एप्लीकेशंस की तरफ। तो जैसा कि आपको यहाँ नज़र आ रहा है, एक गर्ल पार्क में बैठी हुई है और अचानक से एक हनी बी आकर इसे बाइट कर लेती है, जिसकी वजह से उसे पेन हो रहा है एंड साथ ही साथ रेडनेस एंड स्वेलिंग बढ़ती जा रही है। क्या आप जानते हैं ऐसा क्यों हुआ और इसको रिलीफ पाने के लिए क्या करना पड़ेगा? एक्चुअली ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि हनी बी ने जब बाइट किया तो उसने अपने बार्ब्ड स्टिंगर का यूज़ किया, जिसके थ्रू वो फॉर्मिक एसिड को बॉडी में इंजेक्ट करती है। अब उस एसिड के इफेक्ट की वजह से ही बॉडी में रेडनेस, स्वेलिंग एंड पेन होता है। अब उसके इफेक्ट को ख़त्म करने के लिए हमें क्या करना होगा? हमें उस एसिड को न्यूट्रलाइज करना होगा। इस एसिड के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करने के लिए हमें एक माइल्ड सा बेस लेना होगा। वी कैन यूज soap जो कि sodium hydroxide होता है और calamine solution that is zinc carbonate. हम इसका एक पेस्ट बनाकर वहाँ पर अप्लाई करेंगे तो एसिड का इफेक्ट धीरे-धीरे कम हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये हमने बात करी कि अगर कोई हनी बी ह्यूमन बीइंग को बाइट करती है तो क्या होता है और उसके इफेक्ट को हम लोग कैसे ख़त्म कर सकते हैं। बट क्या कभी आपने ऐसा सोचा है कि उस हनी बी के साथ क्या होता होगा?
जब हनी बी ह्यूमन बीइंग को बाइट करती है तो अपने बार्ब्ड स्टिंगर का यूज़ करती है और उसको वहीं पर छोड़कर वहाँ से चली जाती है, जिसकी वजह से उसका एब्डोमिनल रप्चर हो जाता है एंड फाइनली कुछ देर के बाद उस हनी बी की डेथ हो जाती है। सेम इफेक्ट होता है जब एक एंट हमें बाइट करती है, यानी कि जब चींटी हमें काटती है तो वो भी हमारी बॉडी में फॉर्मिक एसिड को इंजेक्ट करती है और उससे रिलीफ पाने के लिए हम लोग सेम मेथड को अप्लाई कर सकते हैं। So friends, that's all for this episode. अगर आपको आज का एपिसोड पसंद आया है तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में इसकी और एप्लीकेशंस के साथ। तब तक आप बने रहिए हमारे साथ।